जैहिन सात्यों स्वागत है आपका सेल्प स्टेडी के लासे इस विस्व में जैन यूटूब चैनल में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाली हैं हिंदी साहित में आदिकाल के लगबक सो प्रशने यानि कि आदिकाल का हम नाम करन पढ़ेंगे आदिकाल की महतपूर्ण जितनी भी रचना या एक्जाम में पूछ जाती है वो पढ़ेंगे आदिकाल की पंक्तियों को पढ़ेंगे ठीक है तो यहां पर आदिकाल की मैन मैन जितने भी प्रशन आपके बनते हैं एक्जाम में उन प्रशनों के बारे में पढ़ने वाले हैं और मस्ती से पढ़ेंगे एक नमबर ट्रिक से पढ़ेंगे ठीक है तो पूरा वीडियो आपको जरूर देखना है वीडियो को लाइक करना है सुबह साड़े नौवजे रोज ट्रिकी वीडियो आता है ठीक है रात्री नौवजे हिंदी का टेस्ट होता है तो आप किसी भी एक पाहित का इतिया स्ट्रिक्स करके एक प्लेलिस्ट बनी है वो देखें और ज्वाइन मेंबर बन की चैनल को सपोर्ट जरूर कर सकती तो दोस्तों वीडियो को लाइक करें सेयर करें और बने रहें अंते तक अधी काल को बीर गाथा काल नाम किस ने दिया है तो यह चीज तो सही हो जाएगा और यहां पर आया है भी बीर और यहां पर आया है राम है ना तो राम कैसे पुरुस्त थे बोले सर बीर पुरुस्त थे हैंना कैसे थे बीर पुरुस्त तो बीर गाता काल कौन बोलेगा राम चंदर शुक्र यानि यह नम्मर आपका बिलकुल सही हो जाएग होती की नई होती अब आप लोगो ही बताना है पंडितों के बाद सिद्धी होती है ये सिद्ध पुरोस होते हैं तो ये सिद्ध सामंत काल कौन बोलेगा कौन बोलेगा कोई पंडित ही होगा यानि कि पंडित राहुल सांकृत्यायन इन्होंने कहा कि ये तो सिद्ध सामंत काल है पंडित को तो सिद्धी ही देखेगी है ना तो वो सिद्ध सामंत काल बोला इनोंने ठीक है अगला देखो दोस्तो आधी काल को संधी काल एबं चारणकाल किस ने कहा संधी काल और चारणकाल जैसे ही संधी की बात आती है दोस्तो तो आपने रामाण देखी होगी है ना दे संदी कर लो, चरण पकड लो अभी भी मौका है, किसके राम के, तो ये संदी काल और चारण काल कौन बोलेगा, कोई राम ही आएंगे, क्यानि की राम कुमार बर्मा, ठीक है, इन्होंने दोस्तों, 750 से 1000 के काल को बोला संदी काल, और 1000 के बाद के काल को चारण काल नाम दिया, क कि बिस्तों में अहिंसा के बीज किसने बोई, अहिंसा के बीज किसने बोई, अहिंसा की बात किसने की है, और वो किये किसने, महाबीर भगवान ने, किसने की है, महाबीर भगवान ने, अहिंसा की बात की है, अहिंसा के बीज बोई है, तो यहाँ पर बीज बोई, तो बीज वपन काल कौन बोलेंगे महावीर पारसाद दुबेदी यानि ये नम्मर आपका बिल्कुछ सही हो जाएगा और दोस्तों अगला क्वेश्चन है आदी काल को अप भ्रेंस काल किसने कहा है बहुती बढ़िया है दोस्तों और बताना है आपको है ना चार बिकल्प हैं चार में से हिंदी की बात करो है ना और गोली मारो तो गोलेरी और धीरे से हिंदी की बात करो तो धीरेंद बर्मा ने अप भ्रेंस काल कहा है दोस्तों अप भ्रेंस काल आदी काल को अप भ्रेंस को गोली मारो धीरे से हिंदी की बात करो तो गोली से गोलेरी और धीरे से धीरेंद ब कलप हैं और आपको पता है संक्रमन का काल चल ही रहा है है ना घर बाले बोलते हैं जादा हरिस्चंद मत बनो खेलने कोई नहीं जाएगा खेलने बाहर खेलने कोई नहीं जाएगा किसे बोलते हैं बच्चों से घर बाले बोलते हैं कि जादा हरिस्चंद मत बनो कोई भी खेलन नहीं जाएगा है ना नहीं तो क्या हो जाएगा संक्रमन हो जाएगा तो खेलने नहीं जाएगा तो आपका राम खेला बन पांडे हैना हरिस्चंद मत बनों तो हरिस्चंद बर्मा इन दोनों ने ही दोस्तों संक्रमन काल कहा है आदी काल को ठीक है यह चीज़ याद रखने आ आपसे पूछा जाएगा आदिकाल को संक्रमन काल किस ने कहा है बोले खेलने जाते हैं तो संक्रमन हो जाता है है ना और घर बाले बोलती कि हरेस्चंद मत बनो खेलने जाना है ना तो हरेस्चंद बर्मा और राम खेला बन पांडे इन्हों ने कहा है संक्रमन काल आदिकाल को ठीक है अंगला है दोस्तो आदिकाल को अंधकाल अंधकार और बाल्य आवस्ता काल नाम किस ने दिया बहुत ही वड़िया है दोस्तो अब अंधकार काल और अंधकाल ये अलग अलग है है ना नाम दिया है तो अंधकाल और बाल्य आवस्ता जो नाम दिया है वो दिया है किसने रमा संकर सुकल रसाल ने किसने दिया रमा संकर सुकल रसाल ने दिया है है ना और बोले जो बाले आवस्ता में रस है वो कही भी कोई भी आवस्ता में नहीं है रस सी रसाल ठीक है रसाल बाले आवस्ता काल रसाल ने कहा है अंद काल भी रसाल ने कहा है ठीक है किसने रमा संकर सोकले रसालने ठीक है अंधकाल अंगला दो तो आदिकाल को बीरकाल किसने कहा है बोले सर दुनिया में पूरे बिस्स में बीर लोगों की बहुत इज़त की जाती है है ना जो बीर होते हैं पूरे बिस्स में उनका नाम होता है उनकी क्या बचती है है न विस्तुनात प्रसाद बोलेंगे कौन बोलेंगे विस्तुनात प्रसाद इस प्रकार से अंगला है दोस्तो आधी काल को चारन काल नाम किसने दिया चारन काल अब चार बेकलप हैं अपन लोग बोलते ना कि स्री राम के चरणों में गिर परे क्या परे गिर परे तो चारन काल क किसने चारणों में गिर चरणों में गिर तो गिरीयर्सन ने कहा चारणकाल और संधीकाल और चारणकाल किसने रामकुमार बर्माने भी कहा है हजारी पर साथ दुबेदी ने दिया बोले ये आदिकाल है एक बार नहीं मैं हजार बार बोल चकता हूँ ये आदिकाल है किसने कहा हजारी पर साथ दुबेदी ने हजारों हजार बार कहा आदिकाल ठीक है तो इस प्रकार से आदिकाल बी नम्मर आपका बिलकुँ सही हो मोहन का आधार काड मोहन का आधार काड ठीक है मोहन का आधार काड इस प्रकार से ठीक है तो मोहन से हो जाएगे मोहन अबस्ती और आधार से आधार काल ठीक है आधार काल या फिर आधार काड किसका मोहन का तो मोहन अबस्ती ने कहा है आधार काल ठीक है काल किस ने माना था। पुरानी यंदी का काल जो कहा है वो किसने मैं तो पुरानी हिंदी का काल गुलेरी जी ने इस ठीक है, इसको याद रखेंगे, अंगला है दोस्तो, आदिकाल को उदभाव काल किस ने कहा है, उदभाव काल, और आपको पता है, अपन लोग क्या बोलते हैं, कि इस प्रत्वी पर बासु देओ का क्या हुआ, उदभाव हुआ है, अब पाप क्या हो जाएंगे, नश्ट हो तो यह उद्भाव हुआ है किसका बासू देओ का, उद्भाव, बासू देओ, तो बासू देओ सेहने कहाँ है दोस्तो उद्भाव का हिंदी के आदी काल को, ठीक है backsू देओ, अंगला है आदी काल को, अपबरेंस काल, जातीए साहित का उदधै ये नाम किसने दिया है, बोले सर बच्चन जो होते हैं बच्चन लोग बच्चे लोग होते हैं उन्हें क्या करना जाती पाती से हैना उन्हें जाती आती से कुछ नहीं रहता है यहां पर जाती आया तो बच्चे लोग जाती आती का बेद नहीं रखते तो जाती है साहित का उदाय अपर ब्रंस काल ज जब हम कोई भी चीज प्रारम्ब करते हैं तो क्या बोलते हैं यार प्रारम्ब कर रहे हैं स्री गड़ेस करो यानि की प्रारम्ब करो स्री गड़ेस करो यानि प्रारम्ब करो है ना तो प्रारम्ब काल कौन बोलेंगे कौन बोलेंगे गड़पती चंद्र गोपते किसने का प् बीर प्रशस्ती बेस्सुनाथ प्रशाध मिस्र ने हजारी प्रशाध दुबेदी ने गणपती चंद्रगुपत ने या फिर बीजिएंद्र इसनातक ने वो लेगा बिजे अंदर इस ना तक बिजे अंदर इसना तक यानी डी नम् outrage बीर लोग बिजया हते हैं तो बिजे अंदर इसना तक डी नम मर आपका बिल्कु सही हो जाएगा है ना अंगला mínimo कोशचन ए marine को प्राचिन काल नाम किसने Nope R बिसुनात प्रसाद मिसर ने हजारी प्रसाद दोवेदी ने गडपती चंद्रगप्त ने या फिर संभू नास सेह ने तो आधी काल को प्राचीन काल जो नाम दिया है वो किसने दिया है और आपको पता है दोस्तों आप से बोलें कि आप किस की पूजा करते हैं तो बोले हम संकर जी की करते हैं आपके पापा किस की करते हैं संकर जी की आपके दादा किस की करते हैं संकर जी की अरे बोले सर बात बिलकुल नहीं करो हमारे घर में प्राचीन काल से ही संभू नात की पूजा करते आ रहा हैं संभू है ना बोलती न स्त ठीक है अंगला है तो तो आधी काल को संक्रांती काल किस ने किया संक्रांती संक्रांती से अभी ऐसा नहीं लगा था कि सक्रांत एक तिवहार होता ना संक्रांत संक्रांती आगई अपन बोलते तो क्या होता है संक्रांती में लड्डू अड्डू का प्रसाद मिलता है काई का राम प्रसाद मिस्र तो प्रसाद मिलता है संकरांती को तो राम प्रसाद मिस्र ने कहा है संकरांती काल ठीक है यानि डी नम्मर आपका बिलकुस सही हो जाता है अंगला है दोस्तों आदी काल को अनिर्दिष्ट लोक प्रिविर्थी का योग किस ने कहा यानि कि प्रशन क्रमा कुननीस आदी काल को अनिर्दिस्ट लोग प्रिविर्थी का योग विस्तुनात प्रसाद मिस्र ने हजारी प्रसाद दुवेदी ने रामचन सुकले या फिर रामप्रसाद मिस्र ने तो आदी काल को अनिर्दिस्ट लोग प्रिविर्थी का जो योग कहा है वो कहा है रामचंद्र सुकले ने है ना ये बहुत ही बढ़िया है अनिर्दिस्ट लोग प्रिविर्टी का योग था आदिकाल ऐसा कथन कहने वाले थे तो वो रामचंद्र सुकले जी थे अंगला है आधिकाल को आरंभिक काल नाम किस ने दिया दोस्तो हमने पड़ा था प्रारंब कोई हमकार करते हैं प्रारंब तो स्रीगड़िस करते हैं प्रारंब अब यहाँ पर आरंभिक काल आ गया तो ये एक बाद याद रख लिना कि आरंभिक में जब आप कोई भी चीज करते हो आरंभिक में तो क्या करते हो कि सब मिस्रित कर देते हो है ना ये भी लेलो वो भी लेलो सब मिस्रित कर देते हो क्या करते है तो मिस्रित कर देते हो आरंभ में फिर धीरे धीरे से अपना ब्रांड बनाते हो ब्रांड तो आरंभ में हम सब मिस्तर कर देते हैं तो मिस्तर बंदू ए मिस्तर बंदू ने कहा था आरंभ काल यानि डी नम्मर आपका बिल्कुछ सही हो जाएगा मिस्तर बंदू ठीक है तो यहाँ पर दोस्तो जितने भी आपके नाम करन से संबंदेत थे जितने बिद्वान मैंने आपको बता दिये याद भी आपको करवा दी जहां जैसी ट्रिक निकली अब आपको बताना है कि आदिकाल को अत्यादिक बिरोधी एवं ब्याग हातों का योग किस ने कहा बहुत ही बड़ीया प्रस्न है अत्यादिक बिरोधी एवं ब्याग हातों का योग ये किस ने क यहां पर आपका अत्यादिक ब्रोधी और ब्यागातों का यूग कहा है हजारी पर साथ दुवेदी ने हजारी पर साथ दुवेदी ने इन्होंने कहा कि आदी काल के बारे में तो हजारों ब्रोध हैं हजारों ब्रोध हैं तो इन्होंने कहा कि अत्यादिक ब्रोधी और ब्या बोखातों का यए कुल बोलेगा Snow 2 वे दी परमाल राशों के रिशनाकार को אन है दोस्तों एक चीज़ बताना परमाल मतलब क्या होता है पर मतलब दूसरों का माल मतलब सामगर्री या कुछ भी तो परमाल और दूसरों का अगर माल चुराना है तो क्या करना पड़ेगा जगना पड़ेगा इस चोर लोग क्या करते हैं दूसरों का माल चुराती हैं तो रात में जगती हैं जग से बनेगा आपका जगनिक और क्या चुराती हैं परमाल दूसरों का माल चुराती हैं चोर रात में जग कर तो जगनेख, ठीक है, परमाल चुडाना है तो जगना पड़ेगा तो जगनेख, परमाल रासो, जिसे एक याला खंड कहा जाता है, और यह दोस्तों इसके जो रचेता हैं, वो कोने जगनेख हैं, ठीक है, सबी लोगों को बैसे पता होगा, अंगला है बीसल देव रासो की र और दोस्तों आपको पता है कि बीसल देवरासों के रचनाकार कौन है वो है नर्पती नाल नर्पती और नर्पती दोस्तों कितने होते हैं हैना बीस नहीं होते बोले बीस पती नहीं होते एक पती होता है हैना बीस पती नहीं होते बीस क्या नहीं होते पती नहीं होते तो नर् नहीं होते एक होता है ठीक है तो बीसल देवरासों के रचनाकार कौन होंगे नरपती नाल ठीक है और अजमेर के सासक से समंदित थे दोस्तों है ना यह जो बीसल देवरासी है और गीती का बमाना जाता है इसको आपको याद रखना है अंगला है कीरती लता के रचनाकार कौन जगह जगह फेलेगी जिसमें विद्या नहीं है उसकी कीरती नहीं फेलेगी तो जो कीरती फेलेगी कब फेलेगी जब विद्या है तो विद्या पती है ना तो कीरती लता विद्या पती ठीक है विद्या है तो कीरती फेलेगी तो कीरती लता विद्या पती और दोस्तों आपक तो यह इनकी रचनाए थी तो पद लटा पता का ऐसे ज़ाद रखेंगे पद लटा पता का तो यह तीन रचनाए आपको याद रखना है और जिसमें बिद्या है उसकी कीरती पहलेगी इस परकार से ज़ाद भी करेंगे वर्ण रतना करके रचना कार कौन है दोस्तों आपको पता है आप वर्ण लिखते हो वर्ण courtyard जैसे आ अनार का आ आम का यह क्या कहला लाती है वर्ण तो वर्ण आप अंधेरय में पढ़ोगे की जोती में पढ़ोगे वर्ण अंधेरय में नहीं पढ़ना है, हमें जोती में पढ़ना है, जोती यानि कि उजाले में पढ़ना है, तो वर्न हमें जोती में पढ़ना है, तो जोत्री सर ठाक और, है ना, वर्न रतना करके रचना कार कौन होगे, जोत्री सर ठाक और, यानि कि जो बिकल्प नमबर आपका भी है, वो विल्को सही हो जाएगा अब मैं कभी पूछ हूँ आपसे बर्न रतना कर बोले सर बर्न तो हमें जोती में पढ़ना है तो जोत्री सर ठाकोर ठीक है अंगला है राउल बेल की रिचनाकार कौन है दोस्तों आपको ट्रिक भी बताना है कौन सी अच्छी ट्रिक लगी है वो कमेंट में बतान कभी कभी आप सोते ही हो और कोई बेल बजा दे तो सोने में रोडा बन जाती है कौन सोने में रोडा बन जाती है बेल सोने में रोडा बन जाती है बेल तो राउल बेल और बेल बन जाती है क्या रोडा तो राउल बेल की रिचनाकार कौन होंगे रोडा कभी रोडा कभी या आनम्मर आपका बिल्कु सही हो जागा, ठीक है, आपने कभी-कभी अनुगाउग किया होगा दोस्तों, जैसे ही आप सोए और किसी ने बेल बजा दी बाहर से, तो रोला वन जाती है आपके सोने में, तो रोला कभी की है, रावल बेल, ठीक है, अंगला है धोला मारूरा दूह है, बही ढोल बजाएगा, तो ढोला मारूरा दूहा की रिचनाकार कौन होंगे, कुसल लाव, है ना, इड़्दे को ढोल बजा रहे हैं, क्योंकि ये क्या है, कुसल है ढोल बजाने में, है ना, तो ढोल से ढोला मारूरा दूहा और ढोल बही बजाएगा, जो कुसल है, तो क कोसलाव ठीक है यानि कि जो सी नम्मर है वो आपका बिलकुल सही आनसर होगा. आपको पता है दुश्चों आपने गदर फिलम देखी होगी गदर फिलम देखी है शनी देवल अकेले और शनी देवल क्या करते हैं विजय प्राप्ट करने के लिए नल उखाड देते हैं. बिजय प्राप्त करने के लिए क्या उखाड देते हैं नल ये देखो हाथ में ये बिजय प्राप्त करने के लिए उन्होंने नल उखाड दिया तो बिजय से बनेगा बिजय पाल रासो और नल उखाड दिया तो नल सेहभाट बोले नल उखाड दिया है ना बिजय प्राप्त क एक मात्र उपगरह कौन है चंद्रमा तो यहां पर प्रत्वी आया है तो इसका उपगरह भी कहां पर आएगा यहां उपगरह आ जाएगा तो प्रत्वी का उपगरह चंद्मा तो चंद बरदाई प्रत्वी का उपगरह चंद्रमा तो चंद बरदाई प्रत्वी का उपगरह मौती जबाहर एक किसके पास होंगे गरीब के पास कि अमीर के पास एक देखो एक जबाहर है हीरा मौती जबाहर और एक जबाहर जो होंगे वो किसके पास होंगे अमीर ब्यक्ति के पास होंगे कि गरीब ब्यक्ति के तो आपने विल्कों सही आंस पहचाना है कि सरामीर के पास होंगे तो जबाहर एक खुसरवी कि जो रचना होगी वो किसकी होगी अमीर खुसरो और खुसरवी से तो खुसरो है तो खुसरवी ठीक है अगला कोश्चन आपको बताना जय मैंक जस चंद्रिका की रचनाकार कौन है तो चार बिकल्प है और आपको पता है दोस्तो कि जब एक पती एक पतनी अपने पती के लिए करवा चोथ का ब्रत रखती है एक पतनी अपने पती के लिए करवा चोथ की ब्रत रखती हो और चंद्रमा की चंद्रिका को जब पतनी देखती है तो जो चंद्रिका है वो कैसी नजर आती है मदोर तो मदुकर है ना जय मैंक जस्चंद्री का कैसी नंजर आ रही है मदोर से मदुकर ठीक है जय मैंक जस्चंद्री का चंद्री का नंजर आ रही है मदोर तो मदुकर ठीक है यानि कि जो सा नमबर है वो आपका बिलकुँ सही हो जाएगा सा नमबर ठीक है अंगला है खुमान रासो के रेचनाकार थी सेवाजी की है ना इन्हें खुमान की पद भी दी गई थी और खुमान रासों की जो रचनाकार होंगे वो कौन होंगे दल पती बिजय खुमान से बनेगा दोस्तों आपका गुमान और हम बोलते ना कि गोरे रंग पर ना इतना गुमान कर, कभी-कभी कोई दल का पती रचनाकार दल पती बिजय ठीकैं, इस प्रकार से आपको याद रखना है दोहा खुमान कर कोन है दोस्तों आपको पता भी तो है आप बोलोगे सर दोहा सुनाओ, सर से सरहपा और दोहा सुनाओ से इसो दोहा कोस है ना तरिक अगर इधर लेख दूं कि ट्रेक सर दोहा सुना दोहा सुनाओ, सर से सरहपा, दोहा से दोहा कोस, तो दोहा कोस की रचनाकार सरहपा, ठीक है, अंगला है सरापकाचार की रचनाकार कौन है, हिंदी की प्रिथम रचना मानी जाती है दोस्तों, और यह जो सरापकाचार है, आपको पता है, कि जैन्धर में बेक्ती जब भगवा के पास जाता है तो स्राबक बनके जाता है भगवान के पास है ना है ना और भगवान को क्या बोलता है देव तो स्राबक जाता है किस के पास देव के पास स्राबक बनकर जाता है वेक्ति देव के पास तो स्राबकाचार क्रिचनकार कौन होंगे देव सेन यह देखो यह वेक् पुद्धी रास के रचनाकार कोन है बुद्धी रास दोस्तों आपको पता है कि हम बोलते हैं कि वो बुद्धी साली लोग हैं बुद्धी साली लोग है तो यहाँ पर बोई तो पूची गया है कि बुद्धी साली तो बुद्धी साली यानि कि बुद्धी साली बद्रसूरी बुद्धी राख साली बद्रसूरी और किसी किसी की तो साली भी बहुत बुद्धी मान बहुती है बोलते हैं जिस जिसकी साधी हो गई बोले मेरी साली बहुत बुद्धी मान हैं, है ना, तो बुद्धी से बुद्धी और बुद्धी साली, ऐसे याद रखना बुद्धी साली, वो बुद्धी साली लोग हैं, तो बुद्धी साली से बुद्धी रास, साली से साली वद्र सूरी, है ना, तो बुद्धी साली इस प्रकार से, अं रेबंत गिरी की पर विजय प्राप्त करनी थी, बहुत सारे राजा सोचते थे कि रेबंत गिरी पर क्या करनी है, विजय प्राप्त करनी है, काई पर रेबंत गिरी पर, तो रेबंत गिरी रास की रचना कार कौन होगे, विजय प्राप्त करनी है, तो विजय सेन सूरी, रेब है चंदन बाला रास की रचनाकार कौन है दोस्तों चंदन बाला हम जब मंदिर जाते हैं तो चंदन की आस लगा के जाते हैं चंदन की आस यह देखो यह महासाय चंदन की आस लगा के बैठे थे तो इनको चंदन लग गया तो याद रख लेना चंदन की आस तो आसगू चंद जनबाला रास किस की होगी आस से आसगू है ना चंदन की आस इतना याद करना चंदन की आस तो आसगू कभी की है कुमार पाल पिर्ती बोत के रचनाकार कौन है कुमार पाल पिर्ती बोत तो आपको पता होगा आज कल के जो कुमार हैं वो सौम रस बहुत पी रहे हैं सौम है कुमार लोग सौम रस पी रहे हैं तो सौम प्रभ सूरी इस प्रकार से याद करेंगे कुमार लोग सौम पी रहे हैं तो सौम प्रभ सूरी है ना डी नमबर आपका बिल्कु सही हो जाएगा कुमार पाल पिर्टी बोथ करचनाकार सौम प्रभ सूरी कच्छुली रास करचनाका प्रग्यां तिलक लगाकर तो प्रग्यां तिलक लगाकर तो प्रग्यां तिलक लगाकर तो प्रग्यां तिलक लगाकर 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 प्रग्यां तिलक इस प्रिकार सी जै चंद प्रिकास की रचना कार कौन है दोस्तों चार बिकल्फ हैं और आपको पता है दोस्तों कि केदार नात में हमें क्या करना है चंद्रमा का प्रिकास करना है तो चंद्रिसी चंद्रमा और चंद्रमा का प्रिकास कहा करना है केदार नात में तो केदार भ की रचना है जय चंद प्रकास जय मयंग जस्त चंद्री का यह मदुकर की है है ना और जय चंद प्रकास यह केदारवट की है ठीक है अंगला है दोस्तो हमीर रासों की रचना कार कौन है दलपती बेजय सारंग धर केदारवट या फिर स्वाम प्रफ सूरी तो हमीर रासों कई आपको बताना है चार बिकल्ब है विद्यापती की चंदवर्दाई तुलसी दास या फिर सरहपा की तब आपका दोस्तों यहाँ पर आप एक चीज देखो हमें क्या देखना है इसका अर्थ नहीं देखना है सिर्फ ए चीज देखनी कि इसको याद कैसे जाए यह पंक्ती किस पती कहाँ आया यहाँ भी ये पती आगए बिध्यापती जनम अब धी हम रूप नहारल नयन नतिर पती भेल यानि कि यहाँ पर पती आया तो उतर में विए आपका पती वो आएगा तो यह जो पंक्ती हो गी वो वो किसकी हो जायगी किसकी हो जाएगी विद्यापती की ठीक है आ नम्मर आपका बिलको सही हो जाएगा अंगला देखो दोस्तो गोरी सेवे सेज पे मुकपर डारे केस यह पंक्ती कई बार पूची गई है दोस्तो अब आपको बताना है कि यह पंक्ती किसकी है और एक चीज में आपको बता दूँ कि जो यहाँ पर आया है एक सब्द सेज सेज मतलब होता है दोस्तो कौमल बिस्तर है ना कौमल बिस्तर मकमल के गद्दे वो सेज कहलाता है और बताना दोस्तो कि ये कौमल गद्दे मकमल के गद्दों पर अमीर ब्यक्ति सोएगा या गरीब ब्यक्ति सोएगा आप बताना गरीब के पास तो नहीं होंगे मखमल के गद्दे कौमल गद्दे किसके पास होंगे अमीर के पास तो सेज मतलब होते हैं कौमल गद्दे मखमल के गद्दे और इस सेज पर गरीब नहीं सो सकता अमीर सो सकता है तो अमीर खुसरो ठीक है इस पंक्ती के रचेता कौन हो जाएंगे अमीर खुसरो ऐसे ही पूरी पंक्तियां आपको याद हो जाएंगी दोस्तों अंगला देखो देसिल बैना सबजन मिठा ये पंक्ती किसकी है और मैंने आपको कई बार बताया है कि मिठा मिठा बोल थारो काई बेगेडे काई रचेती में बिध्या नहीं होती है वो करकस बोलता है उसकी आवाज खराब लगती है तो आपके अंदर भी बिध्या है और आपको कैसा बोलना है मिठा मिठा बोलना है तो याद रख लेना मिठा मिठा वो बोलता है जिसकी अंदर बिध्या होती है तो ये देशिल बैना भट भासा में है पदावली मैथली भासा में है याद रख लेना है दोस्तो और देशिल बैना सबजन मिठा यानि की मिठा मिठा ये विद्यापती ठीक है आनम्मर आपका सही होगा मैथल कोकिल भी इन्हें कहा जाता है कोकिल के जैसा बोलते हैं दोस्तो इस प्रकार से याद और चंद बरदाई ने प्रतिवी राज रासों की क्या की है रचना की है प्रतिवी राज रासों की उसके कुछ अंक छूट गए थे तो अधूरा था तो उसको जो पूरा किया प्रतिवी राज रासों को जल्हड ने किया है है ना तो दोस्तो जल्हड को पुस्तक हात में द परदाई के पुत्र का इसलिए इस पंक्ती के जो रचेता होंगी वो कौन होंगी बेकल्प नम्मर बी यानि की चंदबरदाई ठीक है इसको याद रखेंगे हिंदी के प्रतम महा कभी कहे जाते हैं चंदबरदाई और दोस्तों अंगला है जह मन पबनना संचरई लावी ससिल पबन्स तही बच्च चित बिसाम करू सरहे कहाई कहाई ओवेस तो यहां पर देखो दोस्तों बहुत ही अच्छे से पंक्ती पढ़ना है और यहां पर आ रहा है सरहे कहाई मतलब सरहे मतलब सरहपा है ना तो सरहे से क्या बनेगा आपका सरहपा तो देखो सरहपा कौन सा है D-number, है ना, जह मन पबन न संचरई लवीश सिना है पबन्स, यहाँ पर आगे आपका सरहे, और सरहे को हमने पकड़ दिया, और सरहे से बनेगा सरहपा, तो यह पंक्ती किसकी हो जाएगी, किसकी होगी, सरहपा, सरहपा यानि D-number आपका, बिलको सही हो जाएगा, ठीके, हिंद पिंडे सोई ब्रह्मांडे ए पंक्ति किसके बहुती बढ़िया पंक्ति है पूछी भी जाती है दोस्तो और मैं आपको बता दूँ कि ऐसा माना जाता है कि जिन पाँच तत्तों में जल बायू अगनी प्रत्वी इबम आकास से यह ब्रह्मांड बना है उनी पाँच तत्तों स पिंड यानि की सरीर भी बना है इस प्रकार जो कुछ ब्रह्मांड में है बही सब पिंड में भी अवस्तित है यत पिंडे तद ब्रह्मांडे इसलिए इस पिंड को ब्रह्मांड का लगूरूप भी कहा जाता है तो जोई जोई पिंडे सोई ब्रह्मांडे ये एक अर्थ इ क्या रखा है माया मोह को इन्होंने त्याग दिया किसने गोरखनात जी ने और दोस्तो एक जो साधना है अंतह की साधना इन्होंने की तो इन्होंने कहा था कि जोई जोई पिंडे सोई ब्रह्मांडे किसने कहा था गोरखनात ने कहा था कि जो दोस्तो जलबायु अगनी प्रत मांड़े ठीक है अंगला है बारा है बरस लो कूकर जीबे अरुते रहलो जीए सियार बरस अठारा है छत्री जीबे आंगे जीबन को देखकार आपको नहीं लग रहा है यह दोस्तों आला है आला और आला हम रात में जग कर पड़ते हैं आला हम रात में जग कर पड़ते हैं और इस पंग्ती के जो रचेता होंगी, वो कहन होंगी, जगनिक क्योंकि ये कहां से लिगए है पंग्ती आलाखंड से लिगए है, थीक है कि आलाखंड या जिसे परमाल रासो कहा जाता है परमाल रासो है ना और 12 बरस लो कूकर जीबे अरू 13 लो जीए से आर बरस 18 चत्री जीबे आंगे जीबन को देखकार ठीक है तो यह आला से तो जगने का आप से बन जाएगा नेक्स्ट गोरक जगायो जोग भक्ती भगायो लोग दोस्तो यहां confusion होता है बहुत सारे लोगों में यहां आगया गो option में गोरक दिया होता तो आप गोरक नात लगा देते लेकिन याद रख लेना यह पंक्ती बहुत ही बढ़िया है गोरक जगायो जोग भक्ती भगायो लोग यह गोरक नात ने नहीं कही है यह कही है तुलसी दासने यानि की B नंबर अब एक चीज़ याद रख लेना पूची दास की मानी जाती है इसको याद रख ली रहे हमें सब पूची जाती है दोस्तों क्यों पूची जाती है क्योंकि इसमें आप confusion होंगे और आप गलत करके आएंगे तो इसको याद रखेंगे ठीक है अंगला है माधाओ हम परिनाम निरासा माधाओ मतलब दोस्तों स इस प्रकार से पंग्तियों को मस्ती से यात करते जांगे, ठीक है, यह नम्मर आपका बिलको सही होगा नेक्स्ट है जो जिन सासन भासीयू सो भई कहियर सारू सो सरी पाबई पारू ठीक है यह पगति किसकी है दो स्टो यहाँ पर चार विकलपें चार में से चैन करके आप बताएंगे और यहाँ पर जिन सासन दिया है जिन जिन मतलब होता है दोस्तो भगवान भगवान का परयाब आची है जिन ठीक है जिन कहा जाता है और जेन धर्म में आपको पता है भगवान को जिन कहा जाता है और भगवान का जो सासन है उसे जिन सासन कहा जाता है ठीक है अब यहाँ पर देखो कि जो जैन धर्म से संबंदित गरंथ लिखा है वो सरापकाचार लिखा है देवसेन ने हिंदी की पिर्थम रचना है आपको पता है और दोस्तो जिन मतलब होता है भगवान या फिर देव तो यहाँ पर भी आपका देव आएगा देवसेन ठीक है जिन मतलब क्या होता है भग उसे जिन सासन कहा जाता भगवान की सासन को ठीक है तो देवसेन ए आपका सा नंबर बिलकुँ सही होगा इनकी जो रचना है वो कौन सी है दोस्तो स्राब का चार कौन सी है स्राब का चार और 933 इसका रचना काल माना जाता है यह चीज भी आपको याद रख लिने हैं तो जिन के जनेव, एक लंबी पटा, इतनी चीजह हैं, सब क्या हो गई? चरपट हो गई? अपन बोलते हैं ना, चौपत हो गया यार सब, यह सब चरपट हो गया तो इस पंक्ती के जो रचेता होंगे वो कौन होंगे चरपटनाथ हुआ ना याद आपको है ना क्या हो गए यह चरपट हो गए तो चरपटनाथ यानि बी नम्मर आपका बिलकुँ सही होगा अंगला है दोस्तों बोलाई बाहु बली बलबंत लोह खंडितव गर्भिय अहंत इस पं तो आप जल्दी से बताओगे सारे तो साली बदर सूरी की है कड़पती चंद्रगुप्त ने भरते सुर बाहु वली रच्टरास को हिंदी की पर्थम रचना माना और साली बदर सूरी को पर्थम कभी माना आपको पता होगा और यहां पर बाहु वली आया तो बाहु वली से ह हमने लगाया कि ये भरते सुर बाहु वली रचना भी है और वो रचना किसकी है साली वद्र सूरी की है तो बाहु वली आया तो इस साली वद्र सूरी की ही पंक्ती हो जाएगी यानि सानम्मर आपका बिलको सही होगा ठीक है तो इस परकार से अपन को दोस्तों याद करते जान जामत पच्छई संपजई सामती पहली होई मुझे भड़ई मिरलाल वलई बहन ना बैठे कोई इसके बताना बहुती बढ़िया पंक्ती है दोस्तो याद रख लेना है और यह जो पंक्ती है वो किसकी है जदी से बताना है दोस्तो आपको बता होगा मेरू मतलब होता है क्या मेरू मतलब क्या होता है परबत और आपने देखा होगा कि हमारे बिवनने जो भगवान हुए है वो परबत पर तपस्या करने गए अब इसका अर्थनी लेना की पंक्ती का क्या है मैं सिर्फ प्यात करवारूं ठीके जामती पच्छई संपजई सामती पहली होई यह कहां ग रखेंगे और यह मेरू तुंग की रचना है हैना यह कई बार पूचिए इसको याद रख लेना दोस्तों जामती पंच्छई संपजई सामती पहली होई मुंझ भड़ई म्रलाल बलाई बहन ना बैठे कोई ठीक है तो यह सा नमबर आपका बिलकु सही हो जाएगा अंगला प्रिये प्रतिराज नरेश जोग बज्जिये केस सुदेश यह पंक्ति किसकी है दोस्तों अब देखना यहाँ पर क्या आया है चार बेकर्ट में से आप चैन करके बताएंगे और यहाँ आया है प्रतिराज और प्रतिराज रासो तो चंद्रबरदाई की रचना है है की नह किया वोले हमने प्रतिराज को पकड़ा सब्सक्राइब सब्सक्राइब यह पंति किसकी है दोस्तों आपको पता है कि यहां पर आया या कली लाई और कली किसकी होती है पुस्प की ते पंक्ती किसकी हो जाएगी किसकी हो जाएगी पुस्प दंत की हो जाएगी ठीक है पुस्प दंत यानी सा नम्मर आपका बिलको सही होगा यह अपने आपको क्या बोलते थे अभिमान मेरू मोलते थे कौन अभिमान मेरू बोल क्ली लाई आएगा जहाँ वार आप बोलोगे कली तो किसकी होती है पुलाल पंक्ति किसकी rejectमा अब दोस्तों एसे ही आपको पंक्तियां याद करनी है क्योंकि यह महत्पूर महत्पूर पंक्तियां पूंची गई है ठीक है और मेरा जोबना नबेलरा भाई हो है गुलाल अब एक चीज बताना दोस्तों कि अगर किसी अमीर बैक्ति के पास कोई ललना होता है या किसी बच्चे का जन्म होता है तो अमीर व्यक्ति क्या करता है गुलाल उडाता है जस्न मनाता है और किसी गरीब के पास होता है तो पता ही नहीं चलता कि क्या हो गया ऐसा ही ना तो मेरा जो बना नवेलरा भायो है गुलाल उडाओ क्या उडाओ गुलाल तो यहां पर आया है दोस्तों गुलाल गुलाल उडा रहे हैं और ये अमीर लोग उड़ा रहे हैं तो ये किसकी होगी अमीर खुसरो मेरा जोबना नवेलरा भायो है गुलाल ठीक है तो सा नम्मर आपका यहां अमीर खुसरो बिल्कु सही हो जाएगा है ना सी नम्मर अब दोस्तों यह सिर्फ अपनी याद करने की ट्रेक है इसकी अर्थ पर बिल्कुल नहीं जाना मैं आपको कई बार बोल चुक हूँ ठीक है सहजे थरकर बारुनी साद यह पंक्ती किसकी है दोस्तों चार बिकल्प है और यहां पर आया है आपका बारु तो उत्तर में भी क्या आए जाएगा दोस्तों क्या आजाएगा बिरू बीरू या अंगला देख लो दोस्तों हमीर कज जजल भाई फोहा नल एह मैजलव सुलितान सीस करबाल दह तज्ज कलेबर दिय चलियो यह पंक्ती किसकी है बहुत ही बढ़िया पंक्ती है दोस्तों और यहां पर आया है दोस्तों क्या हमीर और आपको पता होगा एक रचना है हमीर रा यहां पर फॉंट आपको नहीं मिला तो इसलिए सारंगधर यानि कि डी नम्मर आपका सही हो जाएगा हमीर आया सब्द को हमीर पकड़ लिया और बोले सर हमीर रासों तो सारंगधर की रचना है तो हमीर कज जजल भाई फोहा नल एहमत जलिव यह पंक्ती किसकी हो जाएग और यहां पर तो सीधा सीधा आगया खुसरो आगया खुसरो तो आप डारेक्ट लगा दोगे सर कि ये तो किसकी है अमीर खुसरो की है चल खुसरो घर आपने रहन भाई चहुदेस यानि कि 19 का आपका सा नमबर बिलको सही हो जाएगा ठीक है अमीर खुसरो की पंक्ती प्रदान एक सब्दी में गोरकनात ने कहा है कि हसना खेलना और मस्त रहना चाहिए काम करोद का साथ नहीं करना चाहिए हसना खेलना और गीत गाना चाहिए ये किस ने कहा है गोरकनात ने कहा है और ये गोरकनात की पंक्ती है नौलक पातरी आंगे नाचे पीछे सहज अखाड ऐसे मन जोगी खेले तब अंतरी वसे भंडारा है ना तो यह पंक्ती गोरक नात की है और डी नम्मर आपका बिल्कु सही हो जाएगा आपका आज का पहला प्रस्न है एक नारी ने अचरज किया साप मार पिजरे में दिया जियों जियों साप ताल को खावे सूखे ताल साप मर जावे अब आपको बताना है दोस्तों यह पंक्ती किसकी है और जब अचरज किया है एक नारी ने साप मार दिया है तो आपको पता है क्या होगा समाज में परिवार में खुसर खुसर चलने लगेगा आपने देखा होगा परिवार में खुसर खुसर कोई घटना घट जाती तो खुसर खुसर चलने लगता ना एसा ही खुसर खुसर चलने लगा जब एक नारी ने अचरेच किया और साप मार पिंजरे में दिया तो खुसर खुसर चलने लगा तो इस पंक्ती के रचेता कौन होगे यह पंक्ती किसकी होगी खुसर खुसर चलने लगा तो अमीर खुसरो यानि D नम्मर आपका बिल्कुस सही हो जाएगा ठीक है? है ना पनी टरिक? दोस्तों आपको बताना है अब पंडिये सैल सत्ते बक खानाई देहा ही बुद्ध बसंते ना जानाई अब दोस्तों एक चीज बताना है पंडिये और पंडित और पंडित राहूर सांकृत्यायने हिंदी का प्रत्थम कभी किसे माना है यहाँ परा रहा है पंडिये और हम इसका ले लेंगे पंडित और पंडित ने किसे माना है सराहपा को तो यह पंग्ती भी किसकी होगी सराहपा की होगी पंडिये सैले सत्ते वक्षानाई देही बुद्ध बसंत ना जानेगे अब दोस्तो इसमें आपको वर्त है बिल्कुर नी लेना पंक्तिकार्थ क्या है हमें ट्रिक निकालना है कि हमें याद कैसी हो रही मांट में कैसी सेट हो रही कि यह किसकी है तुब किस यान्हेद है इसने कुछ घेविया साहू आपने देखा होगा दोस्तों आपका जीवन निकल जाता है मेरा बेटा मेरी बहू है ना आप जितना चोड़के आजाते हो इतना चोड़के आपकी मृत्ति हो जाती, आप बहुत सारा धन चोड़के जाते हो, यह बेटा और बहु सब चरपट कर देते हैं, क्या कर देते हैं, चरपट कर देते हैं, तो किसका बेटा, किसकी बहु, आप स्वारत मिलिया सहू, सब चरपट करतेते हैं, तो यह पंक्ती भी किसकी हो चरपटनात की क्यानि कि आपका जो ए नम्मर है वो बिल्कुस सही हो जाएगा दोस्तों आपको पूरा वीडियो जरूर देखना है आपको सारी पंक्तियां याद हो जाएंगी अब्दू रहिया हाटे बाटे रूस ब्रस की छाया तजिबा काम क्रोद लोब मोह संसार की माया आपको पता होगा दोस्तों आदी काल में क्रोद मोह लोब तजबे की बात किसने की है किसने की है बुले इनसे मुक्त हो जाओ और भगवान की साधना करो किसने की है गोरकनात है ना गोरकनात नात संप्रदाय की प्रमुक्ते और इन्होंने कहा है कि काम क्रोद लोब मोह ये है है ना तो गुरकनाद की ये पंक्ती हो जाएगी ए नमबर ठीक है अंगला देखते हैं दोस्तों बाल चंद बिज्जावई भासा दुहु नहीं लग गई दुज्जन हासा ये पंक्ती किसकी होगी दोस्तों आपको पता है कि बाल आया यहां पर बाल को पकड़ दो और बाल काल से ही हम बिद्या का अर्जन करते हैं बाल काल से क्या करते हैं पुलिसर हम बाला पं से बाल काल से ही बाल आवस्ता से बिद्या का अर्जन करते हैं तो इस बाल चंद जो पंक्ती होगी ये किसकी होगी बिद्या का अर्जन करते हैं तो बिद्या पती किसकी होगी बिद्य बिद्यापती और बिद्यापती को में थिलकोकिल कहा जाता है आपने इनकी देशिल वो सबजन मिठा आपने इनकी एक पंक्ती पड़ी होगी मैंने आपको बताई थी है ना तो इसको भी याद रखेंगे विद्यापती की तीन रचनाएं बहुत प्रश्चिद्ध हैं पदा नाद है, ना सहावे मोंकल, अब दोस्तों एक चीज़ बताना है, मैं अगर बोलू कि, सरहपा सरपर नहीं है तो सरहपा ना नाद है ना बिंदू है ना रभी है ना ससी है कुछ भी नहीं है मेरे सरपर तो सरहपा इस प्रिकार से याद रखेंगे थोड़ी सी हिंट आपको चाहिए और आपको याद हो जाएगा यानि बानम्मर आपको बिल्कु सही हो जाएगा ती यह पंक्ति किसकी है यहाँ पर दोस्तों आपको कुछ नहीं करना है रामण को पकड़ना है और कहा जाता है कि राणा जो रामण था वो बहुत सूर्बीड था क्या था सूर्बीड था सक्ति साली था है ना सूरी था तो दोस्तों रामण की बात हो रही हो रामण के ऐसा था सूर था तो सूर से बनेगा सूरी क्या बनेगा सूरी तो यह पंक्ति किसकी हो जाएगी स्वमप्रव सूरी की ठीक है रामण के ऐसा था आपको पता भी होगा कि राम्ण को कोई जीत नहीं सकता था और राम्ण का जब भेद बताया विवीशन ने, तब राम्ण का बत कर पाए तो इस प्रकार से राम्ण की आता सूरी सूर था तो स्वंपर्भ सूरी के पंक्ति हो नो लाग की पातर, गौर करो इस पे जरा, गौर किया अपने गौर किया तो गौरक नात की पंती होगी, नौलग पातरी गोर किया तो गोरक नात की ये पंक्ती यानी कि आनम्मराप का बिलकुँ सही हो जाएगा ठीके? हो रहा ना याद? सारी पंक्तिया याद हो जाएंगी दोस्तो मनहु कला ससी भान कला सोलह सो बन्नियें बाल बैस सासी तसमीप अमरतरस पिन्नियें अब यहां पर देखो दोस्तों क्या रहा है ससी और सासी तो ससी मतलब क्या होता है चंद्रमा ससी चंद्रमा का क्या होता है क्या होता है अपन ऐसा ही अर्थ नहीं ले रहा है इसका कुछ भी अपन तो याद करने की ट्रेक निकाला है बोले सर ससी तो चंद्रमा का परयावाची है तो बोले चंदर बरदाई यानि कि सा नम्मर आपका बिलको सही हो जाएगा ठीक है अंगला है दोस्तों सदा तरये ना बन कूले यारो सदाना सावन होए सर्ग मड़या सब काहू को यारो सदाना जीवे कोई यह पंक्ति किसकी है दोस्तों एक चीज़ बताना कि दूसरों के माल पर पर माल यानि कि दूसरों के माल पर सदा सावन होता क्या नहीं होता आप एक बार सावन मना लोगे अगर किसी का आपको माल मिल जाए किसी की सामगरी मिल जाए एक बार सावन मना लोगे सदा सावन नहीं होगा तो यारो सदाना सावन होए किसके माल पर पर माल पर तो एक पंक्ति कहां से लिजाएगी परमाल रासो कहां से परमाल रासो और ए नमबर आपका बिलकुस सही होगा और परमाल रासो को आला खंड भी कहा जाता है और इसकी रचेता कौन है जगनेक आपने एक पंक्ति पड़ी होगी बारा वरस लो कूकर जीवे और तेरा लो जीए से आर बरस अठारा छत्री जीवे आंगे जीवन को देखकार है ना तो आपको याद रख लेना है दोस्तों कि जब तक जी रहे हैं जग में जीलो रे जग में बारा बरसलो जगनिक की पंक्ति है और यारो सदाना सावन हो परमाल पे सदा सावन नहीं होता तो परमाल रासो ठीक है इसको याद रखेंगे अंगला है एक चीज बताना दोस्तों कुयल कूझती है कब कूझती है जब कूझती है तो आप समझ जाते हो कि बसंत रित्तू आ गई तो यह कहां से लिजाएगी बसंत बिलास्टे की प्रत्विराज रासो से और इस तर बसंत बिलास्टे क्योंकि कोई अलकूख ने लगी है तो बसंत आ गया है ना यानि की डी नम्मर आपका विलकुश सही होगा कोई अलकूजई पूजई युवती मडोर है ना इस परकार से अंगला है दोस्तो पीउ चितोड ना आबिउ साबन पहली तीज जोबे बाट बिराहिनी खिन खिन आडवे खीज यहाँ पर चितोड को पकड़ना है दोस्तो आपको पता है आपने चितोड का नाम सुना होगा बोली चितोड गळका किला और चितोड गळका किला एंसा था दोस्तो जिस पर सब लोग विजय प्राप्त करना चाहते थे लेकिन विजय नहीं हो पाते थे विजय की बात होगी बोले चितोड विजय चितोड विजय तो यहाँ पर चितोड आया और विजय से हो जाएगा दलपती विजय है ना याद रख लेना ये दोस्तो दलपती विज खुमाल रासो जो रचना है दलपती विजय साब की है और चितोड की बात आई है तो यह पंक्ती किसकी होगी दलपती विजय की ठीक है चितोड विजय इस परकार से याद रखेंगे अंगला है बज्जी गोर निसान रान चोहान चहू दिसी और यहां पर चोहान आ गया तो आ पांखें बंद करकी किसका लगाओगे किसका लगादोगे वोले सर वो तो किसकी है द चंक्ती हो जाएगी बज्जी गोर निसान रान चोहान चहू दिसी наी पीछ आई है यह पंक्ति किस की है दो तो आपको बता है गंगा और जवना दो नदियां हैं गंगा और जमना के नदियां है दो दो से बनेगा डो तो गंगा जवना मजोरे डो भीपा कौन है डो यह देखो डो यानि दो तो डॉम भीपा ठीक है गंगा जमना दो है तो डॉम भीपा यानि आपका बिल्कु सही होगा डॉम भीपा ऐसे याद रखेंगे ठीक है अंगला दोस्तों आपको बता ना मैं बता दू कि पंक्तियों को निकालने की कोई ट्रिक नहीं है वो तो आपको याद करवाने का एक माध्यम है कि आपको थोड़ी बहुत जो है हिंट मिले और आप सही कर कि आओ पेपर में का आ तरुबर पंच बिडाल एक पंक्ति किस की है का आ से बनेगा क काया और काया में हम क्या करते हैं विभन प्रकर की लप लगाते है कोई पाउडर लगाता है, कोई क्रीम लगाता है, लेप लगाते ना, तो काया में हमें लेप लगाते हैं, तो काया से बनेगा लुईपा, लुईपा लेप यानि लुईपा, है ना, काया को लुईपा, काया को लुईपा, तो काया तरूबर पंच बिडाले, पंक्ति किसकी हो कि दो सेकंड में आप बताएंगे और मैं आपको बता दूं कि जो मंत्र तंत्र होते हैं वो नाक में फूंके जाते हैं कि कान में फूंके जाते हैं जल्दी बताओ मंतर तंत्र कान में फूंके जाते हैं मंतर तंत्र कान में फूंके जाते हैं तो कंडपा की पंग्ति किस की हो जाईगी? कंडपा की. मंत्र तंत्र कहां फूंके जाते हैं, कान में. तो ये एक अला, ku' the jai mंत्र अंतंत्र से पंग्ति किस की हो जाईगी? कंडपा की. ठीक है? यानि d number आपका, कंडपा, कान से कंडपा. ठीक है? अगला है दोस्तो, प्यू संगम कव निछडी प्यू हो परोखो हो कैंब ये पंक्ती बतानी है आपको और प्यू से अपनों क्या बोलते हैं पानी प्यू पानी प्यू तो दोस्तों हमें काय का हिम हिम का पानी प्यू हिम मतलब जो होते हैं भूकर्ण जमें हिम का पानी प्यू तो हिम से याद र तो हेम का पानी प्यूँ इस प्रकार से यानि कि हैम चंदर अब ब्रंच के ब्याकरन चार हैं दोस्तों आपको पता होगा और सा नम्मर आपका बिलको सही हो जागा ठीक है अंगला है एक थाल मौती से भरा सब के सिर पर ओंदा धरा चारों और बह थाली फिर मौती उससे एक अगरें अब एक चीज बताना दोस्तों एक थाल मौती से भरा होगा तो कहां होगा गरीब के पास जो सड़क पर सोता है कि अमीर के पास किसके पास होगा बोले सर मौती भरा थाल तो अमीर के पास होगा अमीर के पास होगा तो पहली जो होगी किसकी हो जाएगी अमीर खुस तेहें दिस दिस जा रही मिले आई तो दिस दिस आरा दोस्तो दिस दिस और यहाँ पर दिस दिस और आपको पता है दिस दिस मतलब दिसा की बात हो रही है और दिसा में जो चारों दिसा में जो खुस्बू फैल जाती है दोस्तो वो किसकी फूल जाती है पुस्प की आप और हम बोलते हैं कि पुस्प की फूल की खुसबू चारों दिसाओं में फैल गई तो यहां पर आ रहा है दिस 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 और दिसा में खुसबू फैल गई काई की पुस्प की तो यह पंक्ती भी किसकी हो जाएगी पुस्प दंत की इनका एक गरंत है दोस्तो महापुरान जिसमें 63 सलाओ खाओं की का बरनन किया गया है है ना जीबन बरत्त है उसमें और दोस्तो यह जो पुस्पदंत हैं यह अपने आपको अभिमान मेरू कहते थे अभिमान मेरू इनको भी आद रखेंगे पुस्पदंत जी को ठीक है और इनकी पंक्ती है जेहें दिस दिस ते मेरई मिले आई तेहें दिस दिस जारई मिले आई ठीक है तो दिस दिस आया मतलब आपको पुस्पदंत लगाना है ठीक है अंगला है दोस्तो पुरस कहानी हों कहों जसु बत्थे बे पुन्न अब एक कहानी आया है दोस्तों यहाँ पर कहानी और कहानी आपको पता है कहानी को अब हट में कहा जाता है और अब हट की हमने दो रचनाएं पड़ी हैं किर्थी लता और किर्थी पता का और यहाँ पर कहानी आया है और कहानी अब हट में कहा जाता है तो बोली सर दो पंक्ती भी किसी की होगी, किसी होगी विध्यापती की, है ना विध्यापती यानि कि ये किर्थी लता से ले गई है दोस्तों, पुरुस्त कहाणी हो कहो जसुपत्थाईवे पुन्न, तो ये किर्थी लता से ले गई है, कहाणी आया और कहाणी हमने पकल लिया कि कहाणी अभ भट की रचना दो ही हैं कीरती लता और कीरती पता का तो यह कीरती लता से ली गई है और विद्यापती की पंक्ती हो जाएगी